गोवा सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है राज्य सरकार ने 18 साल से जादा उम्रवाले लोगों के लिए खास दवाई के इस्तिमाल की मंजूरी दी है जिसका नाम है आईवर मेक्टिन गोवा सरकार ने क्या अदेश दिया है और ये दवाई किस काम आती है आपको बताते हैं गोवा सरकार ने अपने यहां 18 साल से जादा उम्रवाले लोगों के लिए आईवर मेक्टिन की 5 टैबलिट देने की मंजूरी दी है राज्य के स्वास्तेमंत्री विश्वजी तराने के मताबिक इस टैबलिट से लोगों में कुरोना से लड़ने की खिशमता बढ़ेगी और वाइरस का खत्रा कम होगा गोवा में इस दवाई के 12 एमजी के टैबलिट हर जिलों अस्पतालों में उपलब्ध कराये जाएंगे अब जरा आप ये भी जान लीजे कि जिस आईवर मेक्टिन की बात कर रही है ये है क्या आईवर मेक्टिन एक एंटी पैरिस्टिक दवाई है जिसे भारत में Food and Drug Administration द्वारा मंजूरी दी गई है इस दवाई का इस्तिमाल मुख्य रूप से डॉक्टरों की सलाह पर होता है जो किसी तरह के संक्रुमन को रोकने का काम करती है आईवर मेक्टिन दवा पर जीवी संक्रुमन का इलाज करने के लिए ली जाती है ये सामान ने गोलियों की तरह पानी के सास ली जा सकती है रिसेर्चिस का भी मानना है कि आईवर्मेक्टिन की लगातार इस्तमाल से कोविड की चपेट में आने का खत्रा काफी कम हो सकता है रिसेर्चिस ने उपलब्ध आक्डु की समिक्षा के बाद ये बात कही है उनका दावा है कि ये दावा महामारी को समाप्त करने में मददगार साबित हो सकती है American Journal of Therapeutics के मैं जून संस्करण में प्रकाशत इस से शोध में आईवर मेक्टीन के उपयोग को लेकर इकठे किये गए उपलब्द आंक्रों की बेहत बारेकी से समिक्षा की गई थी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें